मुण जोदडो तामरकाल का सबसे बड़ा शहर था मुण जोदडो अर्थात मुर्दों का टीला यह नगर मानव निर्मित छोटे छोटे टीलों पर बना था इसकी नगर यूजना अद्वितिय है यह नगर दो भागों में विभाजित था पश्चिम की ओर का भाग एक उचे टीले पर निर्मित था जिसे गढ़ या सिटाडेल के रूप में जाना जाता था पूर्व में दूसरा भाग निम्न शहर के रूप में जाना जाता था जो की एक बड़े भाग में स्थित था गढ या सिटाडेल का क्षेत्र छोटा होता था उबरी भाग सिटाडेल रक्षा चार दिवारी से घिरा हुआ था जो की युद्ध के समय में रक्षा प्रदान करता था चार दिवारी के भीतर महाकुंड, प्रशासनेक इमारतें, सभाभवन, ज्यानशाला और कोठार हैं इस भाग के एक सिरे पर प्राचीन और बड़ा बौध स्तूप स्थित है जो यहां का मुख्य केंद्र था नगर के उपरी हिस्से में 40 फुट लंबा और 25 फुट चोड़ा एक महाकुंड भी है इसकी दिवारें और तल पक्की इटों से बने हैं यह एक विस्तृत महान स्नानगार है महान स्नानागार धारमेक शुद्धीकरण के लिए मुख्य रूप से इस्तेमाल किया जाता था इस सरोवर में दू तरफ से उतरने के लिए सीड़ियां बनाई गई थी और चारों और कमरे बने हुए थे कुंड में बाहर के अशुद्ध पानी को न आने देने का ध्यान रखा गया कुंड में पानी की व्यवस्था के लिए एक कुआ है सभागार एक और महत्वपून इमारत थी इसमें सभा करने के लिए कमरे बने हुए थे जहां पुजारी लोग रहते थे प्रार्थना करते थे और लोगों से मिलते थे यहां एक विशाल कोठार भी है जिसमें अनाज रखा जाता था गेहूं हडपा का मुख्य भोजन था लेकिन अन्य अनाज जैसे बाजरा, ज्वार और जों भी यहां पर पाए गए अन्य भंडार में दिवारों द्वारा विभाजन किया गया है और हवा नलिकाएं भी हैं जिससे पता चलता है कि यह है इमारत कभी एक अन्य भंडार रही होगी निम्न शहर निचला शहर एक आवासत क्षेत्र था जहां सामाने लोग निवास करते थे यहां दो प्रकार के मकान पाये जाते हैं उरब की और बड़े दो मनजिला मकान जिनके पास नीजिक कुएं होते थे और दूसरी और एक मनजिला चोटे मकान यहां सडकें और गलियां जाल पद्यती पर निर्मित थी तथा एक दूसरे के समानां तर चलती थी और समकोन पर मिलती थी सडकों पर पक्की इंटें बिचाई गई थी सडकों को इस तरहां बनाया गया कि इसमें गहरे मोड ना हूँ जिससे की मालगाड़ें की आसान आवाजा ही हो सके यहां घर पकी हुई इंटों से बने होते थे और गलियों में जाकर खुलते थे उनमें खुले प्रांगण होते थे और उपनी मन्जिल पर पहुँचनी के लिए सेढ़ियां होती थी घर के भीतर अलग-अलग कमरों का निर्मान किया गया था हर घर में जलनिकासी की व्यवस्था है घरों से गंदा पानी धकी हुई छोटी नालियों से होकर एक बड़े नाले में मिलता था जो की सडक के नीचे बहता था इससे एक सुनियोजि धकी हुई जलनिकासी की व्यवस्था का पता चलता है शहर की जल की पूर्ती सार्वजने कुए से होती थी